Hello guys, welcome back to my YouTube channel Salonfact. Guys, आज का जो टॉपिक है आपको थंबनेल देख के पता चल ही गया होगा। आज हम उन कलर सीरीज़ की बात करेंगे जो हम Heena Coated Hair Par Use कर सकते हैं और उनका रिजल्ट भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है। काफ़ी ज़्यादा गाइस हमें तब प्रॉब्लम बढ़ती है जब हमें हीना कोटिंग हेयर पर ग्लोबल कलर करना हो। आज हम यहाँ ग्लोबल कलर की बात करने वाले हैं। वो हीना कोटिंग पे हाईलाइट्स कैसे करेंगे वो मेरी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अगर आपको उसकी वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट में करके ज़रूर बताइएगा। और इस टॉपिक पे हम क्लियर करेंगे कि हीना कोटिंग हेयर पर किस तरीके से उस जो बेस्ट कलर होते हैं उन बेस्ट कलर की बात करेंगे जो हीना कोटिंग हेयर पर ईजिली से आ जाते हैं और काफ़ी ज़्यादा अच्छा उनका रिजल्ट आता है। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरी वीडियो पे न्यू हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड बेल आइकॉन को भी प्रेस कर देना। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस हीना कोटिंग हेयर में क्या होता है, जब हमारी क्लाइंट जो है वो जो मेहंदी यूज़ करते हैं, हीना का मतलब मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ जो क्लाइंट हमारी मेहंदी यूज़ करती है। मेहंदी भी काफ़ी तरह की होती है गाइस, जैसे कि एक आती है ब्लैक मेहंदी। तो यहाँ पे हम ब्लैक मेहंदी की बात नहीं करने वाले, जो हीना मेहंदी क्लाइंट हमारी यूज़ करती है उनकी बात करने वाले हैं, क्योंकि ब्लैक मेहंदी पे तो गाइस कलर काफ़ी ज़्यादा मुश्किल से आता है और ब्लीच वॉश वगैरह करना होता है। इसकी वीडियो मैं अगली वीडियो में लाने वाला हूँ। तो गाइस यहाँ हम करेंगे हीना वाले हेयर पर हम किस तरीके से ग्लोबल कलर कर सकते हैं। सारी बात करेंगे Loreal में कौन से बेस्ट कलर है, Schwarzkopf में कौन से बेस्ट कलर है और Streax Family में कौन से बेस्ट कलर है। तो गाइस क्या होता है, हीना जब हमारी क्लाइंट यूज़ करती है ना, उसमें दो टोन हमें पहले से देखने को मिलती है। एक तो है गाइस रेड और एक है ऑरेंज। रेड ऑरेंज हमें देखने को पहले से मिलती है। तो गाइस क्या होता है, जब हम क्लाइंट को शेड कार्ड दिखाते हैं तो आजकल की जो ब्लॉन्ड Family है क्लाइंट ज़्यादातर उन्हें पसंद करती है। तो कोशिश करिए जब हीना कोटिंग वाला क्लाइंट आपके सैलून में एंट्री करता है तो उसको आप हमेशा रेड Family या फिर कॉपर Family या फिर मोगनी Family के सेट कार्ड में कलर दिखाए। इन्हीं Family में आपको घुमाना है उन क्लाइंटों को जिनके बालों में हीना होती है, क्योंकि जिनके बालों में हीना होती है वो रेड ऑरेंज हमें देखने को मिलता है और इनमें हम वही सीरीज़ यूज़ कर सकते हैं जिस कलर में रेड कॉपर मोगनी ऑलरेडी पहले से हो। और क्या होता है, जब हम ये कलर यूज़ करते हैं तो इनमें रेड कॉपर मोगनी वाले कलर हम हीना कोटिंग हेयर पे ग्लोबल करते हैं, तब इनकी जो रिफ्लेक्शन है काफ़ी ज़्यादा प्यारी आती है, बहुत ज़्यादा अच्छी आती है और काफ़ी ज़्यादा विजिबिलिटी के साथ आती है। उसका रीज़न यही है क्योंकि उनके बालों में रेड और ऑरेंज ऑलरेडी पहले से ज़्यादा होता है। तो पहले गाइस हम बात करेंगे Loreal Family में ऐसे कौन से बेस्ट कलर हैं जो आप हीना कोटिंग हेयर पे कर सकते हैं। तो पहले तो गाइस हम बात करेंगे ट्वेल्व पॉइंट फाइव। लोरियल का काफ़ी ज़्यादा अच्छा शेड है, हाई लिफ्टिंग कलर है और ये माजी लिफ्ट में है, लोरियल के माजी लिफ्ट के नेम से आता है, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। ये देखिए, इसको आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। ये हाई लिफ्टिंग कलर होता है, ये थर्टी वॉल्यूम या फिर फोर्टी वॉल्यूम में यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ मैं सजेस्ट करने वाला हूँ आप थर्टी वॉल्यूम ले। अगर आप ट्वेंटी वॉल्यूम भी लेते हैं तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी रिफ्लेक्ट आपको मिल जाती है, क्योंकि पॉइंट फाइव जो होता है गाइस हमारा, वो होता है हमारा मोहगनी, मोहगनी कलर होता है। वो मोहगनी कलर आप सभी को पता है रेडिश रेडिश कॉपर टोन में दिखता है, ज़्यादातर वो रेडिश टोन में दिखता है। तो रेडिश टोन जब हम मोहगनी हीना कोटिंग हेयर पे करते हैं तो रेड और मोहगनी मिक्स होके वो आपको दिखेगा रेड मोहगनी टोन में। तो ईजिली ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव हमारे क्लाइंट को ग्लोबल कलर करोगे तो आराम से आ जाता है। ये कलर कैसे करने हैं मैं बताता हूँ, और आप थर्टी वॉल्यूम में आप इसको ईजिली कर सकते हैं। और सबसे जो बेस्ट कलर है, जो मेरा फेवरेट है, वो है इलेवन पॉइंट सिक्स ज़ीरो। और ये कलर भी बहुत अच्छे से आ जाता है क्लाइंट के। ये भी माजी लिफ्ट में ही है लोरियल के। और जो इस पॉइंट सिक्स है गाइस, आप सभी को पता है, वो है रेड। अगर आप किसी को रिफ्लेक्शन नहीं पता, इसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखी है, मेरी प्रीवियस वीडियो में जाकर वो देख सकते हैं, मेरी प्लेलिस्ट में जाकर चेक करें, मैंने इसके ऊपर वीडियो बना रखी है। पॉइंट सिक्स का हमारा रेड। अगर हम हीना कोटिंग वाले वालों पे ये वाला कलर करते हैं थर्टी या फोर्टी वॉल्यूम में, तो ये कलर काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखता है। तो आप देख रहे होगे जिस कलर यूज़ कर रहा हूँ सारे मोगनी रेड। और दूसरा है हमारा सेवन पॉइंट फोर, इसमें एक पॉइंट फोर क्या हमारा कॉपर। ये कलर भी हमारा लिए बेस्ट है हीना कोटिंग वाले हेयर पे करने के लिए। लेकिन गाइस मैं आपको बता दूं, आप जब सेवन पॉइंट फोर करोगे तो एग्जैक्ट आपको सेवन पॉइंट फोर नहीं मिलेगा, आपको देखने को मिलेगा कॉपर में ना थोड़ी सी रेडिश टोन भी आएगी, थोड़ी सी रेडिश टोन भी आएगी। क्योंकि क्या होता है गाइस, जो हमारे हीना कोटिंग हेयर है उसमें रेडिश टोन पहले से होती है। लेकिन आपको इसकी चिंता बिल्कुल नहीं करनी है, क्योंकि जो कॉपर होता है ना गाइस हमारा, वो होता है हमारा ऑरेंज। ऑरेंज कलर हमारा कैसे बना होता है, रेड और येलो से। तो ऑरेंज के अंदर पहले से ऑलरेडी रेड है। और जो हीना कोटिंग हेयर पे आप वर्क कर रहे हो, मान लीजिए हेयर है, इसके अंदर रेड की मात्रा पहले से है। जब ऑरेंज कल seven point four point four orange है, इसमें अगर हम एक्स्ट्रा रेड भी डाल दें ना, कोई दिक्कत नहीं है। ऑरेंज की जो विजिबिलिटी है वो आएगी आएगी, लेकिन वो थोड़ी रेडिश के साथ आएगी और इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। और अब बात करते हैं हम सिक्स पॉइंट सिक्स टू की। इसमें भी आपको दिख रहा होगा कौन सा कलर है, इसमें जो पॉइंट सिक्स है वो है हमारा रेड। ठीक है गाइस, ये हमारा रेड और पॉइंट टू का है हमारा गाइस वॉयलेट। वॉयलेट में इसका कोई काम नहीं है, बस जो वॉयलेट कलर है वो हमारा जो हीना वाले बालों में पहले से कॉपर होता है ना, उसको थोड़ा सा न्यूट्रलाइज करता हुआ जाएगा। न्यूट्रलाइज का मतलब थोड़ा सा कॉपर की टोन को कम कर देगा और अपनी रेडिश टोन को ज़्यादा दिखाएगा। लाइक आप मान सकते हैं इसका जो रिजल्ट आएगा वो आएगा आपका बरगंडी, बरगंडी शेड। इसका जो रिजल्ट आएगा बरगंडी शेड जैसा आएगा। ठीक है गाइस, और रही बात इनकी, आप इनको अपनी मर्जी से डेवलपर यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि थर्टी और ट्वेंटी में भी आप कर सकते हैं, लेकिन मैं बता दूँगा इस ट्वेंटी में इतनी विजिबिलिटी नहीं आएगी, इतनी आ जाएगी कि थोड़ा ज़्यादा लाइट में विजिबिलिटी आएगी कि थोड़ा दिखेगा। अगर आपको थोड़ी डार्क लाइट में भी थोड़ा विजिबिलिटी चाहिए तो आप थर्टी वॉल्यूम यूज़ कर रहे हो, स्कैल्प से आपको छोड़ के करना है। जाहिर सी बात है, जब मैं थर्टी और फोर्टी की बात कर रहा हूँ तो स्कैल्प से आपको छोड़ के करना है। और कुछ लोग बोलेंगे कि फोर्टी से बाल रफ तो नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं गाइस, क्योंकि हीना कोटिंग वाला हेयर जो होता है ना काफ़ी ज़्यादा ठीक होता है, और हीना की उसकी जो ऊपर लेयर बनी होती है काफ़ी ज़्यादा कोटिंग कर देती है। फोर्टी वॉल्यूम ऐसा नहीं है कि बाल को ड्राई कर देगा। और बात करते हैं हम गाइस, बहुत सारे कलर है गाइस, फाइव पॉइंट सिक्स हो गया, ठीक है, फाइव पॉइंट सिक्स टू हो गया, और फाइव पॉइंट फाइव हो गया जिसमें पॉइंट फाइव वाला मोगनी है, और फोर पॉइंट फाइव सिक्स हो गया। ये उनके लिए है जो कहते हैं कि सिर्फ थोड़ी सी जो सनलाइट में जाओ तो थोड़ी सी मतलब बालों में ग्लोसी लुक आए और थोड़ी सी शाइनिंग आए, थोड़ी सी लगे कि हमने कलर करा रखा है, थोड़ी सी कलर की रिफ्लेक्शन आए। ये फोर फाइव वाली उन सीरीज़ के लिए जो थोड़ी सी रिफ्लेक्शन मांगते हैं। ज़्यादा विजिबिलिटी चाहिए तो हाई लिफ्ट कलर आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है गाइस, ये गाइस हमारी बात होगी Loreal की Family में। अब बात करते हैं गाइस हम Schwarzkopf की Family में। Schwarzkopf की Family में गाइस काफ़ी ज़्यादा कलर है। मैं आपको बस इतना आइडिया दे सकता हूँ कुछ कलर बता के कि मैं देखिए जितने भी कलर लिखे आप इतना आइडिया लगाइए, सबके पीछे मोगनी है, रेडिश Family है, कॉपर Family है। इसमें भी रेडिश Family है, फाइव पॉइंट सिक्स में रेड है, इसमें भी रेड है, इसमें मोगनी रेड दोनों मिक्स हैं। ठीक है गाइस, Schwarzkopf में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे कलर है। एल सीरीज़ का है एल एट्टी नाइन, और इसका मैंने प्रैक्टिकल बना रखा है। अगर एल एट्टी नाइन की वीडियो आपको देखनी है मेरी प्लेलिस्ट में जाके आप चेक कर सकते हैं। एल एट्टी नाइन कलर काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है और मैंने इसकी वीडियो बना रखी है, इसका रिजल्ट आप जाके देख सकते हैं। और दूसरा है नाइन डैश नाइन एट, ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी Family है। और सिक्स डैश डबल नाइन, ठीक है गाइस। इसका जो रिजल्ट आता है गाइस वो है रेड वॉयलेट, रेड वॉयलेट आप मान सकते हो बरगंडी लुक आएगी, ठीक है गाइस। और अब बात कर लेते हैं हम Streax की। Streax में गाइस ज़्यादा कलर नहीं है, लेकिन जो कलर है वो कलर जो होते हैं उनकी विजिबिलिटी थोड़ी सी कम आती है। कम क्यों आती है मैं आपको पहले बता देता हूँ। पहले मैं कलर्स के नंबर लिख देता हूँ, five point double six, four point six, three point one six, ये कलर है गाइस। इसमें जो कलर है ना आप देख लीजिए, इनका जितना भी बेस है ना तीन चार पाँच तक का है, इसलिए इनकी विजिबिलिटी कम आती है और रिफ्लेक्शन काफ़ी ज़्यादा अच्छी आती है क्योंकि point six red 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 है। और Heena कोटिंग हेयर पे जब रेडिश Family करोगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी विजिबिलिटी हमें मिल जाती है। और गाइस बात करें हम इसकी विजिबिलिटी कैसे बढ़ाएं। विजिबिलिटी बढ़ाने के लिए हमारे जो Streax में रेड कलर आता है, रेड कलर आता है ज़ीरो पॉइंट सिक्स जो होता है हमारा, उसमें आप थोड़ा सा रेड कलर ऐड कर सकते हैं। और ऑक्सीडेंट आप सभी को पता है, मैंने बता रखा है, जैसा कि आप हेयर का टेक्सचर देख लीजिए कि थिक है या थिन है, आपको कौन सा वॉल्यूम यूज़ करना है। और अब बात करते हैं गाइस हम Loreal में माजी कंट्रास्ट, माजी ये तो सुपर Family है गाइस, ये तो पूरी रेडिश Family है माजी कंट्रास्ट की। ये अगर आप डायरेक्ट करते हैं थर्टी वॉल्यूम में काफ़ी ज़्यादा अच्छा कलर आता है, जिसको रेडिश Family ही चाहिए होती है। इससे आप तो चंक्स भी कर सकते हैं और हाईलाइट्स भी कर सकते हैं। फोर्टी वॉल्यूम ले लीजिए, आप थर्टी वॉल्यूम ले लीजिए, आपका जो हाईलाइट है काफ़ी ज़्यादा अच्छी आने वाली है, क्योंकि ये जो कलर है वो पूरा ही रेड कलर होता है। तो गाइस ये थी हमारी कुछ कलर Family जो Heena कोटिंग हेयर के लिए काफ़ी ज़्यादा सूटेबल होती है। बालों को विदाउट डैमेज करे हमें ये जो कलर है मिल जाते हैं काफ़ी ज़्यादा ईजिली। तो गाइस I hope आपको अच्छे से वीडियो समझ आ गई होगी। इसमें गाइस मैंने यूज़ करके नहीं बताया, मैंने टॉप कलर बताया जो Heena कोटिंग हेयर के लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट है। काफ़ी ज़्यादा मेरे पे कमेंट आती है कि Heena कोटिंग वाले हेयर पे हम कौन सा ग्लोबल करें। ये वीडियो उन, उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है जो ये लोग सोचते हैं कि हम ये कलर करेंगे हीना वाले बालों पे आएगा या नहीं आएगा। तो बस मैंने Schwarzkopf में भी ज़्यादा Family नहीं बताई, क्योंकि आपको मैंने बहुत मोटा मोटा मतलब उदाहरण दे दिया, एग्जाम्पल दे दिया। आप हमेशा Heena कोटिंग वाले हेयर पे ना ये Family ध्यान में रख लीजिए, करिएगा red, reddish family, orange family, मोगनी Family, और आप यूज़ कर सकते हैं कॉपर वगैरह हो गया, और बरगंडी वगैरह, जैसे कि आपका हो गया 5.62, ये थोड़ा बरगंडी टोन में आ जाता है। बरगंडी कब बनता है हमारा, जब उसमें थोड़ा सा वॉयलेट मिक्स हो जाता है, ठीक है गाइस। इसमें जब वॉयलेट मिक्स हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा बरगंडी, जैसे कि 5.62 ये है हमारा, ठीक है गाइस। आई होप गाइस आपको अच्छे से वीडियो समझ आ गई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को गाइस लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना and don't forget to press the bell icon.